Welcome to Shivanya nursery. दोस्तों, ताज़े फूलों का आनंद तो आपने ज़रूर लिया होगा। जो फ्रेश फ्लावर्स होते हैं वो बहुत ही खुशबूदार होते हैं और कलरफुल होते हैं, जो हमारे मन को भी फ्रेश कर देते हैं। दोस्तों, यहाँ पर लेकिन मैं आज बात कर रही हूँ dry leaf and dry flower के बारे में। तो इसका डीआईवाई बहुत ही खूबसूरत बनता है और बनाने का तरीका भी बहुत ही आसान है। दोस्तों, मैंने विंटर सीजन में कुछ फ्लावर्स और लीफ को पेपर के बीच में रखकर और दो से तीन महीने के लिए छाया में रखकर सुखा लिया था। तो ये कुछ इस तरीके से दोस्तों तैयार हो चुकी हैं। ये आप देख रहे हैं, ये फ्लावर्स है, ये लीफ है। तो आपके गार्डन में जो भी प्लांट हो वो उसके आप फूल और उसके जो लीफ हैं वो ड्राई कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ मैंने ये जो मेरे आप जो ब्रांच देख रहे हैं, ये वैजंती की ब्रांच है। वैजंती की ब्रांच में फ्लावर्स आ चुके थे, तो मैंने उसको करीब डेढ़ से दो फुट लंबी मैंने ब्रांच को कट कर लिया है और उसमें गोंद से और ये फ्लावर्स और लीफ मैंने स्टिक कर दी हैं, चिपका दी हैं। अब चिपकाना कैसा है दोस्तों, देखिए यहाँ आप ये देखिए, ये ड्राई फ्रूट है, ड्राई फ्लावर है और मैंने यहाँ पर ये गोंद लगाई हुई है। बस इसको आप ऐसे रख दीजिए, ये आपका आसानी से एकदम से बिल्कुल किसी भी ग्लू से आप आसानी से इसको चिपका सकते हैं दोस्तों। ये देखिए इधर ऐसे, ये बस। तो सारे मैंने इसी से ये चार ब्रांच तैयार की हुई हैं दोस्तों। बस इसी तरीके से दोस्तों आपको तैयार करना है। आप यहाँ किसी भी फ्लावर और किसी भी लीफ का उपयोग कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो, वो सभी यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत लगने वाले हैं। देखिए इसमें मैंने कुछ पानी वानी नहीं डाला है पॉट में, बस ड्राई ही रखा है। अब आप देखिए इसकी सुंदरता जो है वो देखते बनती है। चूँकि दोस्तों ये ड्राई है तो आप इसको शो केस के अंदर भी रख सकते हैं। शो केस के अंदर रखने से ये होगा कि ये इसके ऊपर डस्ट नहीं बैठेगी और ये बहुत ही सुंदर और फ्रेश दिखाई देगा दोस्तों। तो इस प्रकार से दोस्तों आप एक डीआईवाई ड्राई लीफ और फ्लावर्स का तैयार कीजिए, जो कि आपके घर को बहुत ही खूबसूरत बना देगा। आजकल आप देख देखते हैं कि ड्राई फ्लावर्स का बहुत ही शानदार उपयोग हो रहा है।
तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे बताइए कमेंट्स करके। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। एक नया वीडियो लेकर मैं फिर आपके सामने आऊँगी। तब तक के लिए happy gardening and happy day.